Welcome to Abhijit Mishra channel. नमस्कार दोस्तों, अभिजीत मिश्रा चैनल में आपका स्वागत है।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका अभिजीत मिश्र चैनल पे। दोस्तों, आज की इस वीडियो हम देखेंगे भूगोल से कुछ महत्वपूर्ण तथ्यों को, जिनमें भूगोल की परिभाषा एवं उनकी शाखाएं, महत्वपूर्ण भौगोलिक खोज एवं उनके खोजकर्ता, सम्मान रेखा का नाम एवं युग्मक बिंदु, भौगोलिक यंत्र और उनके उपयोग और इन सभी तथ्यों से railway की परीक्षा में पूछे गए प्रश्न। दोस्तों, यदि आप चाहते हैं कि इसी तरह के वीडियोज़ मैं और बनाऊं तो आप लाइक बटन पर क्लिक जरूर करें। तो चलिए आज का यह वीडियो प्रारंभ करते हैं। भूगोल की परिभाषा एवं उसकी शाखाएं। भूगोल वह विज्ञान है जिसमें पृथ्वी को स्वतंत्र ग्रह के रूप में मान्यता देते हुए उसके समस्त लक्षणों, घटनाओं एवं उसके अंतः संबंध का अध्ययन किया जाता है। यूनानी विद्वान हिकेटियस को भूगोल का पिता कहा जाता है, क्योंकि उन्होंने ही सर्वप्रथम भौगोलिक वर्णनों को जेस पीरियोडस नामक पुस्तक के माध्यम से क्रमबद्ध किया था। अलेक्जेंडर वॉन हम्बोल्ट को वर्तमान भूगोल का जनक कहा जाता है। भूगोल शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग ग्रीक विद्वान इरेटोस्थनीज ने किया था। उन्होंने ही सर्वप्रथम पृथ्वी की परिधि का लगभग सही मापन किया था। इरेटोस्थनीज को व्यवस्थित भूगोल का जनक भी कहा जाता है। इरेटोस्थनीज ने ही सर्वप्रथम निवास योग्य विश्व का मानचित्र बनाया था। इरेटोस्थनीज को भूभौतिकी का जनक कहा जाता है। फ्रेडरिक रेटजेल को मानव भूगोल का पिता कहा जाता है। उनकी प्रसिद्ध पुस्तक एंथ्रोपोजियोग्राफी है। पोलिडोनियम को भौतिक भूगोल का जनक कहा जाता है। कार्ल ओ साबर को सांस्कृतिक भूगोल का जनक कहा जाता है। थेल्स व एनेक्सीमेंडर गणितीय भूगोल के संस्थापक के रूप में जाने जाते हैं। सर्वप्रथम मापक के आधार पर एनेक्सीमेंडर ने 600 ईस्वी पूर्व विश्व का मानचित्र बनाया था। इतिहास के जनक कहे जाने वाले हेरोडोटस महोदय ने सर्वप्रथम विश्व के मानचित्र पर देशांतर रेखा खींचने का प्रयास किया। विश्व ग्लोब के प्रथम निर्माता मार्टिन बेहम थे। भौगोलिक विश्वकोश के प्रथम रचनाकार स्ट्रोवे है।
सत्रह सौ बावन ईस्वी में एन बिले ने भारत का प्रथम मानचित्र बनाया था। टॉलेमी ने सर्वप्रथम विश्व मानचित्र पर भारत को दर्शाया। जलयानों व समुद्री यातायात हेतु मर्केटर प्रक्षेप का प्रयोग किया जाता है। सत्रह सौ उनहत्तर ईस्वी में मेजर जनरल रेनेल के नेतृत्व में सर्वप्रथम भारतीय सर्वेक्षण विभाग की स्थापना की गई। अब देखते हैं महत्वपूर्ण भौगोलिक खोज एवं उनके खोजकर्ता। सौरमंडल के खोजकर्ता कॉपरनिकस हैं। उत्तरी ध्रुव के खोजकर्ता रॉबर्ट पियरी हैं। दक्षिणी ध्रुव के खोजकर्ता रोआल्ड एमुंडसेन हैं। आंतरिक अफ्रीका के खोजकर्ता ब्रूस मंगो पार्क लिविंगस्टोन हैं। नाइजर नदी के खोजकर्ता मंगो पार्क हैं। तस्मानिया एवं न्यूजीलैंड के खोजकर्ता एबल तस्मान हैं। उत्तम आशा अंतरीप के खोजकर्ता बार्थोलोम्यू डियाज हैं। बेरिंग जलसंधि के खोजकर्ता बेट्स बेरिंग हैं। भारत के समुद्री मार्ग के खोजकर्ता वास्को डिगामा हैं। हवाई द्वीप समूह के खोजकर्ता जेम्स कुक हैं। पश्चिमी द्वीप समूह के खोजकर्ता क्रिस्टोफर कोलंबस हैं। क्यूबा द्वीप समूह के खोजकर्ता क्रिस्टोफर कोलंबस ही हैं। बहामास द्वीप समूह के खोजकर्ता भी क्रिस्टोफर कोलंबस हैं। उत्तरी अमेरिका के खोजकर्ता क्रिस्टोफर कोलंबस हैं। ग्रीनलैंड के खोजकर्ता एरिक डी रेड हैं। कांगो नदी का मुहाना के खोजकर्ता डियोगो कागो है। संपूर्ण कांगो नदी के खोजकर्ता सर हेनरी स्टेनली हैं। ब्राजील के खोजकर्ता पोड्रा वलेरेज कावल हैं। विक्टोरिया प्रपात के खोजकर्ता डेविड लिविंगस्टोन हैं। टंगानिका झील के खोजकर्ता रिचर्ड बर्टन तथा जॉन स्पेक हैं। न्यूफाउंडलैंड के खोजकर्ता जॉन कैबट हैं। ग्रहों की गतिशीलता के खोजकर्ता केपलर हैं। सहारा मरुस्थल के खोजकर्ता डिक्सन तथा क्लेपर्टन हैं। कुक जलसंधि के खोजकर्ता जेम्स कुक हैं। दक्षिण एवं मध्य अमेरिका के खोजकर्ता क्रिस्टोफर कोलंबस हैं। अंटार्कटिका के खोजकर्ता क्लिक्स तथा जेम्स रॉस हैं। अब देखते हैं सम्मान रेखा, सम्मान रेखा का नाम और युग्मक बिंदु।
आइसोबार वायुदाब की समान स्थिति। आइसोबाथ समुद्र के अंदर समान गहराई वाले स्थान। आइसोबेस धरातल के किसी संदर्भ बिंदु के समान ऊंचाई एवं नीचाई। आइसोक्रोन समयांतर के समान रहने पर किसी संदर्भ बिंदु से दूरी। आइसोगोनल समान चुंबकीय झुकाव वाले स्थान। आइसोग्लॉस समान भाषा वाले स्थान। आइसोहाइट वर्षा की समान मात्रा वाले स्थान। आइसोहेल सूर्यताप के समान अवधि। आइसोहेलाइन समुद्र जल में खारेपन की समान मात्रा। आइसोहाइप अथवा कंटूर लाइन समुद्र तल से उच्चावच की समान ऊंचाई एवं आकार। आइसोकाइनेटिक समान पवन वेग वाले स्थान। आइसोनिप समान हिमपात वाले स्थान। आइसोनेप समान मेघाच्छादनता वाले स्थान। आइसोइक्निक समान जनसंख्या घनत्व वाले स्थान। आइसोप्लेथ विशेष अभिक्रिया वाले बिंदु। आइसोसिस्मल भूकंपीय तीव्रता की समानता। आइसोथर्म समान तापमान वाले स्थान। ह्यूमोसिस्मल विभिन्न स्थानों पर एक ही समय पर आने वाला भूकंप। अब देखते हैं भौगोलिक यंत्र भौगोलिक यंत्र एवं उनके उपयोग। पेंटोग्राफ मानचित्रों को बड़ा या छोटा करने वाला यंत्र। आर्द्रता मापी वायुमंडलीय आर्द्रता मापी यंत्र। वर्षा मापी वर्षा की मात्रा का मापन करने वाला यंत्र। वायु दाब मापी वायुमंडलीय दाब मापी यंत्र। अल्टीमीटर वायुयान में वायु दाब तथा ऊंचाई मापी यंत्र। एनीमोमीटर हवा की गति को मापने वाला यंत्र। अब देखते हैं railway भर्ती बोर्ड द्वारा आयोजित परीक्षा में पूछे गए इन तथ्यों से प्रश्न। इसमें पूछे गए प्रश्न इस प्रकार हैं, किसने सर्वप्रथम यह बताया कि पृथ्वी गोल है? तो यह सर्वप्रथम बताया था अरस्तु ने। और इस तरह के प्रश्न में काफ़ी कंफ्यूजन होते हैं क्योंकि इसी में प्रश्न आते हैं, पृथ्वी गोल है किसने कहा था? तो ये पाइथागोरस ने भी कहा था। और प्रश्न यदि रहे किसने सर्वप्रथम बतलाया कि पृथ्वी गोल है, तो उसमें अरस्तु या अरिस्टोटल, अरिस्टोटल अरस्तु को ही कहा जाता है। तो ऐसे यदि प्रश्न आए तो उसमें प्रश्न को अच्छे से देखना है। यदि लिखा हुआ है पृथ्वी गोल है कहा था या किसने कहा था, तो यह पाइथागोरस ने कहा था।
और यदि प्रश्न हो कि किसने सर्वप्रथम यह बताया कि पृथ्वी गोल है, तो इसमें अरस्तु या अरिस्टोटल सही ऑप्शन होगा। आगे है, पृथ्वी की त्रिज्या सबसे पहले किसने नापी? तो पृथ्वी की त्रिज्या सबसे पहले इरेटोस्थनीज ने नापी। ऑर्डनेंस मानचित्र सर्वप्रथम बनाए गए थे, तो ऑर्डनेंस मानचित्र सर्वप्रथम बनाए गए थे 18वीं शताब्दी में। हवाई द्वीप की खोज किसने की थी? तो हवाई द्वीप की खोज जेम्स कुक ने की। गणितीय विधियों पर आधारित प्रक्षेप को क्या कहते हैं? तो गणितीय विधियों पर आधारित प्रक्षेप को असंदर्श प्रक्षेप कहते हैं। कंटूर रेखाएं का एक उदाहरण है, तो कंटूर रेखाएं का एक उदाहरण है स्थलाकृतिक मानचित्र। मानचित्र पर खींची गई वे रेखाएं जो समुद्र के बराबर ऊंचाई वाले स्थानों को मिलाती है वह क्या कहलाती है? तो वह कंटूर्स कहलाती है। जब तीन या चार समोच्च रेखाएं मिलकर एक होती है तो यह किसको निरूपित करती है? तो यह भृगु को निरूपित करती है। मानचित्र में रेखाएं जहां दाब सम हो क्या कहलाती है? तो वह समदाब रेखाएं कहलाती है। एक ही समय गरजती धारा अनुभव करने वाली जगहों को जोड़ने वाली रेखाओं को क्या कहा जाता है? तो उसे आइसोब्रॉन्ट कहा जाता है। आइसोहाइट रेखा मानचित्र में किसकी युग्मक बिंदु है? तो यह समवर्षा की युग्मक बिंदु है। मानचित्र में समान तापमान वाली जगहों को संयुक्त करने वाली काल्पनिक रेखाओं को कहा जाता है, तो इसे आइसोथर्म कहा जाता है। कौन सी रेखा समान वर्षा स्थलों को जोड़ने वाली रेखा का प्रतिनिधित्व करती है? तो यह समवर्षा रेखा का प्रतिनिधित्व करती है। कार्टोग्राफर किसका अध्ययन करते हैं? तो कार्टोग्राफर नक्शे का अध्ययन करते हैं। अल्टीमीटर से क्या नापते हैं? तो अल्टीमीटर से भूतल से ऊंचाई मापते हैं। अपिस्पोमीटर, अपिसोमीटर का प्रयोग, ऑफिसोमीटर का प्रयोग किया जाता है। तो ऑफिसोमीटर का प्रयोग किया जाता है मानचित्र पर दूरियां मापने हेतु। पवन वेग मापी का उपयोग किसको मापने के लिए किया जाता है? तो पवन वेग मापी का उपयोग पवन की गति मापने में किया जाता है।
तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको आज का ये वीडियो काफ़ी अच्छा लगा होगा। तो लाइक बटन पे ज़रूर क्लिक करें और इसे अपने दोस्तों में शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।
दोस्तों आज के इस वीडियो में बस इतना ही। लाइक और शेयर जरूर करें और यदि आपने अब तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें ताकि इसी तरह के और भी महत्वपूर्ण जानकारी आप तक पहुंचते रहे। धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।